सारा देश देख रहा है कि भाजप्पा सरकार ने उत्तर प्रदेश को अपराद प्रदेश में बदल डाला है उनके अपने सरकारी आखरों के मुदाबिक बच्चों पर अपराद में नमबर एक पे हैं दलितों पर अपराद में नमबर एक पे हैं महिलाओं पर अपराद में नमबर एक पे हैं अवैद असलाहों और हत्यारों के मामले में नमबर एक पे हैं हत्याओं में नंबर एक में अब ये प्रदेश की स्थिती है कि लॉइन ओर का जो सिचुएशन है वो एक्तम बेहद बिगर चुका है और इस स्थिती में विकास दूबे जैसे अपरादी फूल रहे हैं फल रहे हैं इनके बड़े-बड़े व्यापार हैं खुले आम अपराद करते हैं कोई रोखने वाला नहीं हो पूरा प्रदेश इस बात को जानता है कि इनका संग्रक्षन राजनितिक सोर्सिस से होता है इनका संग्रक्षन जो सत्ता में हैं उनसे होता है सब देख रहे हैं और सब जान रहे हैं तो अब विकास दूबे के इंकाउंटर के बाद जो जो आठ पुलिस कर्मी शहीद हुए हैं, उनके परिजनों को हम किस तरह से भरोसा दिला सकते हैं, कि उनको न्याय मिल रहा है, कि उनकी शहादत व्यर्थ नहीं हुई, कॉंग्रेस पार्टी की ये मांग है, कि सुप्रीम कॉर्ट के सिटिंग जज, एक मौजूदा जज द्वा अपराधी का, कि परवरिश की, उन्हें पाला पोसा, उनकी असलियत सामने आनी चाहिए, जब तक ये असलियत सामने नहीं आएगी, जब तक जो राजनेताओं और अपराधियों के बीच सांट गाठ है, वह सामने नहीं आएगी, उसकी असलियत जनता के सामने नहीं आएग कि तब तक न्याएं नहीं होगा तो हमारी यह मांग है कि जाच होनी चाहिए और न्याएं होना चाहिए धन्यवाद जैहिंद